एक में टुखना वर स्कार्ट करते हैं आज की जो हम अभी तक वास्ट्रिक संख्याई चाप्टर पढ़ रहे था और हमने बहुत सारी चीजे इसमें पढ़ ली थी लास्ट टॉपिक हमने दिशमलगों का गुणा और भाग पढ़ाता राइट अभी मैं क्या करूंगी? गुणा कैसे होगी? भाग कैसे होगी? गुणा में हमने अगर सिंपल सी बात है दो दिशमलग तीन को गुणा करना है जीरो दिशमलग दो से आप इन दोनों को गुणा करो करें तो इसको सिंपल दो से के साथ गुणा करो तीन दो निशी दो दूनी चार्ट आपके पास 46 आजाएगा अब यहां पर गिनो कितने अंक ऐसे हैं जिनके बाहर दिशमलग है तो पहला अंक और यहां पर दो तो आप को यहां पर भी दो गिनना है और दो के बाद देशमलग रजान है हमेशा यह आप कहां से गिनोंगे अपने सीधे हाथ की तरफ से काउंटिंग स्टार्ट करोगे तो जीरो देशमलग चार छे स्टान कर आएगा ठीक है और इसी तरह हम भाग कैसे कर सकते हैं भाग में क्या क करना है जैसे आपको फॉर एक्जाम्पल जीरो देशमलग पांच को भाग करना है जीरो देशमलग एक से ठीक है पहले सबसे पहला स्टेप क्या होगा बच्चो आप इसको भिन्न में बदलोगे तो जीरो पॉइंट पांच को क्या लिख सकते हो करो मैं जीरो देशमलग पांच को हम जीरो वड़क सकते है जलोग जीरो दशमलग को क्या लिखेंगे ऑक है बयावनठी बैटा 0 देशमलग एक को क्या लिख सकते हैं एक बटा 10 यह ठीक है विवेक इसके अगला स्टेप क्या होगा अगर आक तो यह भाग करना पड़ा है अगला स्टेप क्या होगा पांच बटे दस गुणा, दस बटे गुणा, वेरी गुड विवेक, वेरी गुड, पांच बटे दस भाग गुणा में बदल के आएगा, एक बटा दस को आप, दस बटा एक लिख होगे, जो हमने इसका विप्रम लिया, अब दस के साथ, दस कट गया, और आपके पास पांच बटाएगा, तो आपने भाग में हमेशा क्या करना है, भाग के निशान को गुणा में बदलना है, और दूसरी संक्ष्या का विप्रम लेना है, तो अभी मैं आपको एक क्वेश्चन दूँगी, सभी वच्ची वो क्वेश्चन करेंगे, यहां पर यह वाला 0.24 को भाग करना है, 0.144 से, तभी वच्चे, अभी मैं बाट, चैट बॉक्स बंद कर रही हूं, तभी अपनी नोट बूप में ट्राए करेंगे, और मुझे बाक कामरा करके बिखाएंगे, सभी वच्चे, अराम से ट्राए करो, 0.12, मैंने यहां पर साइड वाला इस लिए, मिताया भी नहीं, कि आप वहां से भी थोड़ी सी हेल्प ले सको, तेम रहेगा सब कुछ, जो कर लेगा, वो अपनी नोट बूप दिखाना मुझे, बाक कैमरा के, थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्वेस्टिन के लिए, बड़ सभी ट्राए करो, कोई बच्चा ऐसा, अगर कोई कहीं पर अटक जाए, तो वो भी बताना, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड ने कर लिया है, सुमित ने कर लिया है, चले हो पहले सुमित, नोट बिखारा सुमित का अंसर बेटते है, वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है, अपने हजार के दो जीरो, सौर के दो जीरो से कार्ड भी, 24 से कम 24, 24 छिके 147, तो 10 बटा 6 बचने चाहिए था ना, यहां तक मुझे लग रहा है, हो सकता है मैं गलत हूँ, बटा एक बार आप चेक कर लो यहां, नीरत कर ठीक है, और किस ने किया है, विवेक आप बेटा नोट बुक दिखा सब्सक्राइब करके, हां सुमित अब ठीक है, अब ठीक है, हां पांच बटा तीन भी लिख सब्ते हो, आप उसे 0.6 भी लिख सब्ते हो, विवेक पूरा आंसर दिखाओ मुझे, यह तो फाइनल आसर है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके, यह, बिल्कु ठीक है, रवी का देखते हैं, एक नट, यह, तो रवी ने भी कैसे क्या है, 6 बटा, 8 बटा, हां रवी आपका भी ठीक है, आपका भी ठीक है, और आपको इसको बदलना भी आता है, तो आप इसे दिश्मलव में भी बदल सकते हो, मुष्कान का आंसर देखते हैं, मुष्कान, हाँ, मुष्कान का भी ठीक है, बेरी गुड मुष्कान, नेहा का, मैंने चाट बॉक्स में खोल दिया है, कोई बच्चा अगर ऐसा है, जिसकी साइडिया तो अधीरा हो, या कोई बाक क्यामरा करके नहीं दिखा पा रहा हो, चाट में लिखते हो, हाँ, वेरी गुड नेहा ने डेसिमल में बदल दिया, देशमलव में बदल दिया, ये भी बिल्कुल ठीक है, शाब बास, इसका मतलब सभी बच्चों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया है, कोई बतते हैं ऐसा, साहिल, साहिल बेटा, आपकी नोट बुक नहीं मुझे न हाँ का निशान और इसको 144 बटा एक हजारा देगा, शिजिए आपर तीन अंके जिर्के बार दशमलव है, अब आपने सेम काम करना है, भाग को गुणा में बदल दिया, जिब आपने भाग को गुणा में बदल दिया, तो आपको इसका व्युच्रम लेना पड़ेगा, 144 एक बटा एक हजार का, अब यहां पर दो जिरो से दो जिरो कट गई, और 24 को आप भाग कर सकते हो, 24 एकम 24, 24 एकम 24 नहीं पता, तो बारा दुनी 24 कर लो पहले, 24 एकम 24, 24 छिके एक सर्च वाले होता है, तो आपके पास 10 बटा 6 बचे का, इसको या तो आप 5 बटा 3 लिख सकत जिन बच्चों ने 10 बटा 6 को 0.6 लिखा है, बच्चों क्या ठीक लिखा है, तो मैम, 0.6 लिखना ठीक रहेगा, नो मैम, 1.3 बटाशी मताईगा, एक बार फिर से देखो सब बच्चे जिनोंने 0.6 लिखा है, नहीं बेटा, हर में 10 होना चाहिए, आपने अपने हिसाब से ठ का आइडिया लगाया, बस हर में 10 होना चाहिए, आप के पास 10 बटा 6 आंसर आया, 10 बटा 6 आंसर आया, तो या तो आप इसको यहीं पर divide गर लो, ठीक है, या तो आप इसको यहीं पर divide गर लो, कि दूसरा काम आप क्या कर सकते हो, इसको पहले, आप सीज़े divide गर के वेखो, छे इकम, छे, बचे चार, आपको बदलना आता है, है ना, और यहाँ पर आ जाएगा, फिर चार बचेंगे, और फिर छे छे आता रहेगा, तो एक कशमलव लगभग छे छे के बराबर आएगा, या फिर आप इसको दस बटा छे को क्या लिख सकते हो, दो पंजे, दस, दो ती अच्छे, आप इसे पांच बटा तीन में करते हुए, बस रहने दे सकते हो, समझ में आया, जिन्हों ने 0.6 लिखा था, क्यों गड़बढ़ हुए है उनकी, मैंने भी नोटिस नहीं किया, आपकी नोट्बुक देखते हुए, जब मैंने सॉल्व किया, तो मुझा रियाला हुए, अब यह वाली में सेक मही करना, हर में दज सौ या हजार होना चाहिए, समझ में आया सबको, यस मैं, पकी बाते हैं, यस मैं, वेरी गुड, वेरी गुड, चलो, फिर आगे बढ़ते हैं, आज हम नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं, परिमे संचाओं के बारे में, परिमे संचाओं, अभी तक हम बहुत सारी संचाओं पढ़ चुके हैं, आप लोगों को किश किश को याद है, कि हम प्राक्रतिक संचाओं पढ़ चुके हैं, पून संचाओं पढ़ चुके हैं, हम पूनाग पढ़ चुके हैं, यह तीन तरह के पढ़ चुके हैं, मुझे ब कि अगर मैं बात करती हूं तिरफ सोला की अब बताओ एबी सी में से कौन से सब्थ है एए एग विए बार अपने अपने आंसर लिखो ताकि मैं फाइनल आंसर देखाए रवी ने भी एबोला है नीड़ ने भी एबोला है मुझे बताओ क्या सोला बी में नहीं आ सकता क्या सोला पून मैं पूरन में माइन सरिप दो नहीं होगी सिरफ एक डो सिनभी चार्ट जिनसे आप Самोड से संख्याओं की गिंती करते किसी किन्वी वर्स्तू की गिंती में अब प्राकर्तिक और पून में बहुत छोता सा फरक है पूरण में जीरो भी शामिल हो जाता है ठीक है बाके सारी प्राकर्तिक वाली संख्याएं आती है तो जब इतना सा फरक है कि जीरो भी शामिल हो जाता है अब पुनाज में क्या होता है यह इतनी भी पुन संख्या है ना, इनके सारे नेगेटिव वाले नमबर की, ए, दो, तीन, चार, अब बताओ, सोला, ए, बी, सी में से कौन से में आएगा? इमें मैं, क्या तीनों में आ सकता है, यह कहना गलत होगा? तीनों में आ सकता है, समझ में आ रहा है सबको, जो सोला है, पुन संख्या भी है, वो पुन संख्या भी है, वो पुनाज भी है, है ना? Yes or no? Yes ma'am. So, आज हम एक नई तरह की संख्या पढ़ेंगे, जो क्या है? परीमे संख्या. ठीक है? यह मैंने अभी आपको रिवाइज कराया, आप देखो, जो प्राकर्टिक संख्या है, फिर उन में 0 मिल जाता है, तो वो पुन संख्या भी बन जाएंगी, फिर इनहीं का अगर नेगेटिव वाले नंबर भी आ जाता है, तो वो इंतीजर कहलाते हैं, पुन नाम कह अपने वाली संख्या, जहां पे P और Q दोनों पुनाख हैं, और Q 0 के बराबर में हुए, तो परिमे संख्या कहलाई है, मैं आपके सामने एक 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 जामपल देती हूँ, आप सिरफ परिवाशा देखो, कि क्या ये P बटा Q के रूप में लिखी हुई है, मतलब कोई संख्य ये S or No? लिखी हुई है, यहां पर T और Q पुनाख है, प कमान 5 है, और Q की जगह 3, क्या 5 और 3 दोनों पुनाख हैं, ये S or No? पुन्नांग मैंने अभी बताया ना आप लोगों को पुन्नांग क्या होते हैं माइनस एक, माइनस तो, माइनस तीन, जीरो, एक, दो, तीन, चार पुन्नांग है की नहीं है, पांच और तीन येस, दोनों पुन्नांग भी है P और Q, दोनों क्या है, PUN NAG है, Yes, अब क्या यहां पे Q कमान 0 के बराबर है, नहीं है, Q कमान 0 के बराबर, नहीं है, तो क्या 5 बटा 3 को मैं एक परिमे संख्या कह सकती हूँ, बिल्कुल कह सकते हैं, जलो, थोड़ी सी confusion मुझे यहाँ पर लग रही है, देखो, सबसे पहली condition क्या है परिमे संख्या होने के लिए, कि वो संख्या P बटा Q के रूप में हो, मतलब अंश बटा हर, मैं इसको ऐसे भी कह सुखते हूं, कि something बटा something, कोई भी संख्या के बटे मे कोई संख्या है, अंश बटा हर, लेकिन दूसरी condition आ जाती है, कि जो P और Q है, जो अंश और हर है, वो दोनों क्या होने चाहिए, वो दोनों पून्नांग होने चाहिए, अब पून्नांग मैंने आपको अभी भी समझाया था, दुबारा से बताते हूं, पून्नांग में क्य आते हैं, सारे के सारे आपकी प्राकशिक संख्या है, पून्नांग में कह दू कि जितनी भी आपकी ये नेगेटिव वाली संख्या है, तो दूसरी condition क्या है, कि P और Q पून्नांग होने चाहिए, और तीसरी condition क्या है, कि जो Q का मान है, जो हमारा हर है, basically जो हमारा हर है वो 0 के बरावर नहीं होना चाहिए वो 0 के बरावर नहीं होना चाहिए पहले बताओ ये तीन चीज़े समझ में आई एक example भी लेंगे अभी ओके एक बात बताओ क्या minus 1.1 पूनाँख है पूनाँख कैसे हो रही है पूनाँख नहीं होगा minus 1.1 देखो पूनाँख में ना ही दशमलव वाली संख्याए आएंगी ना ही धिन वाली संख्याए आएंगी ठीक है? ना दशमलव ना भिन इसमें negative वाले numbers आएंगे जो हमारे simple से number देखो कुछ नहीं सोचना है minus 10, minus 9, minus 8, minus 7, minus 0, 1, 7, 8, 10 ये ये number आएंगे ठीक है? ये पूनाँख नहीं लाएगा अब यहाँ पर मैं एक example लेती हूँ तेरा बटा 7 ठीक है? अब सबसे पहले देखो क्या ये अंश्र बटा हर्फ पटा Q के रूप में है? है चालो सुमित P का मान कितना है यह अब पर अगर मैं देखो ंश कितना है? यानि यानि Karen को हम P से दिखा रहे हैं तुमित अंश का मान कितना है? तेरा very good very good RT Q का मान कितना है? यानि हैं कि जो हमारा हर है हर को हम Q से दिखा रहे हैं आर्टी टिपिका साथ मन्द साथ है, very good अब, yes very good, very good अब रवी आप मुझे बताओ क्या P और Q दोनों पुनाख है रवी आप हो क्लाश में yes, very good ये दोनों पुनाख है तो क्या हमारी दूसरी वाली कंडिशन भी पूरी हो गई, बिल्कुल हो गई अब क्या Q Q कमान जीरो के बराबर है नहीं है कमान तो साथ के बराबर है Q जीरो के बराबर नहीं है तो तीसरी वाली condition भी फूरी हो गई तो क्या तेरा बटा साथ परीमे संख्या है यह अब सभी वच्चे अपने पास से अभी आपको पता चलगी है परीमे संख्या क्या होती है तीन-टीन परीमे संख्या लिखो अब चार्ट बॉक्स में सभी बच्चे 3-3 परिमे संख्यान लिखेंगे पहले मैं आपके एक्जांपल लेज़ी हूं फिर और एक्जांपल से समझाओंगे सभी बच्चे 3-3 परिमे संख्यान लिखेंगे वेरी गुड नीरज नीरज ने नौ बटा दो लिखी है पंदरा बटा साथ येस, वेरी गुड तांच बटा चे वेरी गुड भीवेग सत्रा बटा चे चलो मैं यहाँ पर एक्जाम्टल्स भी लिख पी जाती हूं आज सब के तो एक्जाम्टल्स आप लोग बोल रहे हूं शाब बाश नौ बटा दो पंदरा बटा साथ पांच बटा चे सत्रा बटा चे वेरी गुड शाहिल वेरी गुड नीरज पच्छिस बटा साथ पाइल पाईल आपका मुझे एक जाम्टल नजर नहीं हा रहा है पाईल टो सबी ने लिख दिया है अब मुझे एक बात बताव यह सबने लिख दिया वेरी गुड अब मैंने आप पे आपके examples लिख दी अब मुझे बताओ क्या अगर मैं माइनस नौ बटा दो लिखती हूं क्या यह परिमेशन्च्या होगी येस और नो येस और नो सभी वच्टे येस बोलना चाहते हो येस बोलो नहीं बोलना चाहते हो नहीं बोलो येस मैं बिल्कुल क्यों कि देखो माइनस नौ माइनस नौ भी तो एक पुनाख है सबसे पहले ये पी बटा क्यू के रूप में है बिल्कुल है इसमें पी और क्यू दोनों पुनाख है आपको पता है माइनस नौ और दो दोनों ही पुनाख है इसमें Q0 के बराबर नहीं है Q0 के बराबर नहीं है सीधा समझलब है कि हर 0 के बराबर नहीं है हर 0 के बराबर नहीं है तो इन सभी का अगर आप रिडात्मत भी ले लो माइनस 15 बटे 7 माइनस 5 बटा 6 माइनस 17 बटा 6 होंगे तो यह सारी होंगी बच्चो परिमे संक्या होंगी तो मैं चीक lah एंठे DO । है प्लियर है क्या जा तक समझ में आ गया क्या कि और तक बीच में sweater करें शक्क-पर protective नारि नडरे ज्परिमे संक्या है सबी बच्चे येस मैं बिलकुल है ठीक है तो हम बारा बटा अब मैं आपसे question बूश्क्रेओं क्या 1.2 परिमे संख्या है या नहीं है नो मैम नो मैम नो मैम आपने बोला बारा बटा दस तो परिमे संख्या है पर आप कह रहे हों कि एक दिशमलब दो परिमे संख्या नहीं है येस मैम नो मैम मतलब रेट के नहीं सोच रेट के आंसर नहीं करना है आप देखो कि आप उसे solve करके आप एक दिशमलब दो को solve करके बारा बटा दस लिख सकते हो लिख सकते हो तो ये तो पी बटा क्यू के रूप में फी और तो दोनों पुन आखे इसी तर अगर माइनस एक दिशमलब दो होगा तो वो भी परिमे संख्या होगी तो दिशमलब वाली भी परिमे संख्या हो में ही आईगी कि आप उसको बटा में बदल सकते हो सारी नहीं कह रही हूं है बट जिनको आप पी बटा क्यू के रूप में लिख सकते हो तो यहाँ तक समझ में आया पहले येस माइब अज तुरस बात करते हैं 12 क्या 12 एक परिमे संख्या होगी जो 9 बोलते हैं वो हैंड रेज करो पहले जो बच्चे 9 कहते हैं वो हैंड रेज करो ओके नीरच ठीक है पायल और और बाके वच्चे 12 एक परिमे संख्या नहीं है 9 वालो ने हैंड रेज से ठीक है येस माइब चलो कोई बात में कोई बात क्या 12 को 12 बटा एक लिखा जा सकता है येस माइब लिखा जा सकता है कोई फरक पड़ेगा तो अब बताओ क्या 12 बटा एक परिमे संख्या है और हमने ये जब आं भ्यूत करम ले रहे था हमने तो भी सीखा था जब किसे संख्या के नीचे कुछ नहीं होता हम एक रख देथे तो क्या ये परिमे संख्या है है ना सुमित नीरच समठ में आबच्चो इसलिए ना वलत भी होता है तो भी कोई बात ने ये एक परिमे संख्या है तो अब क्या माइनस बारा परिमे संख्या है माइनस बारा बटाई ग्रिक सकते हो वेरी तो ये भी परिमे संख्या है ठीक है तो हमने सीखा जो हमारी दशमलब वाली संक्षाइं आएंगी यह जो हमारे पूर्णाग आएंगे यह जो हमारी प्राक्रिक संक्षाइं होंगी वो सभी परिमें संक्षा होंगी अब बात करते हैं जीरो की यह बहुत इंपोर्टेंट है क्या जीरो परिमें संक्षा है yes ma'am very good yes क्योंकि आप इसको भी तो 0 बटाएगी सकते हो अब condition क्या है कि 0, P और Q पुन्नाग होने चाहिए Q 0 के बराबर नहीं होना चाहिए तो हम अगर देखें P और Q, P command 0 है Q command 1 है तो दोनों के दोनों क्या है दोनों ही पुन्नाग है और उसमें Q तो 0 नहीं है पहले ही P 0 है तो चलेगा Q 0 नहीं होना चाहिए हमारा हर 0 नहीं होना चाहिए तो ये 0 नहीं है तो ये परीमे संख्या होगी तो अभी समझ में आया परीमे संख्या है कौन सी होती है Yes ma'am Very good, very good Yes ma'am Shabash Acha किसको Under Root के बारे में पता है वर्गमूल के बारे में पता है अगर मैं आपसे पूछू वर्गमूल 4 का मान कितना होता है किसको आता है 2 होता है हाँ तो देखो हम आगे जाके वैसे पढ़ेंगे भी तो 4 को आप 2 गुणा 2 लिख सकते हो और यह जो यह वर्गमूल का निशान होता है इसमें से 2 को बाहर निकाल पकते हो तो इस तरह कि जो भी नंबर होंगे तो अगर मैं आपको सिंपल दे दू कि क्या वर्गमूल 16 एक परिमेश संख्या है क्या कहोगे आप जैसे हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे ठीक है क्योंकि वर्गमूल 16 का मतलब क्या होता है चार होता है ठीक है क्योंकि 4 को 4 से गुणा करने पर 16 आता है न आपको ऐसी संख्या डूमनी है बस सिंपल सी बात बताओं मैं अभी के लिए आगे चलके हम इसको अच्छे से सीखेंगे बस आपको ऐसी संख्या डूमनी है जिसको उसी संख्या से गुणा करने पर वही संख्या आ जाए ठीक है जैसे अगर मैं वर्गमूल 9 की बात करते हूं तो वर्गमूल 9 किसका होगा आप 3 गुणा 3 लिख सकते हो पांच के बरावर हो जाएगा तो अगर मैं इनकी बात दरूँ केवल इनकी तो क्या ये परी मैं संख्याए है क्योंकि इनको सॉल्व करके 3 4 5 आ रहा है तो ये भी परी मैं संख्याए होगे ठीक है अब यहां पर मैं एक टेबल बनाती हूं डार, क्या थती हो, अब यहां पर बहुत सारी संख्याए है लिखते हूं आपको सिरस Yes और No में देना ही यहां पर Yes य क्या No और यहां पर मैं तो 6 संख्यां लिखते हूँ क्या सबच्चे देखते जाओ। और अगर आपको पता है तो अपनी notebook पर लिखते जाओ आपको बताना है कि क्या यह चारो चलो एक और देते हूं हाँ आपको बताना है कि यह पांच है इन में से कौन-कौन सी परिमे संख्या है या वैसे कर सकते हो फर्स सब्सक्राइब पर्स यह से करें इस वह जो कि सब्सक्राइब अधर्स यह फर्स्ट यह संख्या वर्स्ट यह ओके इस पर्स्ट के बारे में बताओ चलो, second को छोड़कर सारी है, एक बार फिल्के सोचो, second के बारे में एक और बार सोचो, okay, Sumit ने yes लिखे, और मुझे सिरफ yes नहीं बताना है, मुझे yes का reason भी बताना है, क्यों है बेटा, very good Sumit, क्योंकि आप 2.15 को 215 बता है, तो अंडरूट छत्रूश का मतलब तो 6 होता है, तो ये भी परिमें संख्या है, ये भी परिमें संख्या है, हाँ, इसको आप एक लिख सक्ते हो, और ये तो है ही पहले फेस रूप में, इसको आप minus बता है एक लिख सक्त हो, तो ये भी है, और 81 बता, इस लिख सक्ते हो, तो ये भी है, सारी परिमें संख्या है, हाँ, ठीक है, अब कोई बच्छा ऐसा, जिसको नहीं पता चला कि परिमें संख्या है, क्या होती है, सब को clear है, very good, very good, ठीक है, अब यहाँ पर under root 5 है, यह अगर हम एक example लें, जो परिमें संख्या नहीं है, तो मैं कहूँ नहीं कि under root 5 परिमें संख्या नहीं, क्या आप इसको आगे solve कर पा रहे हो, आप अपने हिसाब से बताओ अभी, आगे हम detail में भी पढ़ेंगे, बस अभी के लिए बताओ कि under root 5 को आप कुछ भी लिख सकते हो, चार लिख सकते हो, दू लिख सकते हो, नहीं लिख सकते हो, नहीं लिख सकते हो, तो यह अपरिमें हम आगे पढ़ेंगे, बस अभी के लिए आपको परिमें अच्छे से समझ में आगे लिएंगे, ठीक है, शून ने एक परिमें संख्या है, य जीरो के मामले में 0 पटा 1 लीच सकते हैं तो इसमें P कमान 0 है Q कमान 0 नहीं है तो अभी सब बच्चे एक वेश्चन करेंगे कि चलो एक क्वेश्चन करेंगे easy सा question है एकनट sorry एकनर दो बस मुझे इतना आप question को देखो, कोई भी chart में नहीं लिखेगा अभी एकनर बस पोल में अभी आपके पास आएगा पोल में सब बच्चे आंसर करेंगे जाकर आप अभी बच्चे पोल में अंसर करेंगे जिनके पास पोल को अप्षिका आपके पास पोल को अप्षिन है आज के सब नो इसका पै ओके बच्चे आप पोल में अंसर करो पीटा बहुत ध्यान से करो जल्दमाजी नहीं मचाओ आपको किसी एक ऑप्षिन पे अगर डाउट भी होता है न तो आप बाकी ऑप्षिन देखो बैवन पी पोल में अंसर करना है क्लास में लगबग ग्यारा बच्चे हैं नो बच्चों ने अंसर कर भी दिया है तेन सेगेंग का टाइम में और देती हूं तो यह देखते ही समझ में आने वाला क्वेस्टन है दस, नौ, आज, साथ, छे, पाँच, चाथ, तीन, दो, एक अब एक बार जारा वो बच्चे हांडेश करो जिन्होंने अभी तक नहीं किया सब ने कर दिया, very good, very good, very good बच्चों लगता है कुछ बच्चों ने question ही ध्यान से नहीं पढ़ाता question में था कि परिमय संख्या नहीं है उन्होंने सिर्फ पहला option देखा और सोते हैं यह परिमय संख्या इसको टिक कर देखो परिमय संख्या नहीं के बारे में पूछ है तो तीन बटा पांच की अगर बात करें यह तो परिमय संख्या होगी ना होगी भी नहीं होगी बिलकुल होगी हमारे पास तीन condition है पी बटा क्यू के रूप होना चाहिए पी और क्यू दोनों क्या होने चाहिए पुन्नाक होने चाहिए और तीसरी condition क्या है कि क्यू जिरो के बराबर नहीं होने चाहिए तो यह दोनों पी और क्यू पी बटा क्यू अंच बटा हर के रूप में है पी और क्यू दोनों संख्या शे की ऐसी क्या खास बात है हम शे को क्या लिश सकते हैं बच्चो देवन्ती हम शे को क्या लिश सकते हैं बेटा साहिल संख्या में भूप देवन्ती हमें की त्यू के रूप में लाना है ना तो हम उसे 6 बटा एक लिख धिया जहां पर 3 औल। दोणों पूंण आंख है इस ते समझ में आया है अश्यू को क्ये ह्म अच 3.4 ये परिमे संख्या कैसे है उर्मिला उर्मिला बताएगी आर्टी उर्मिला नहीं ये शाहएद अर्टी आर्टी है इंद बारा बोलना अच 3.4 जो आप्शन C है न वो परिमे संख्या क्या होगी की नहीं होगी पहले मुझे ये बताओ जो ऑप्शन सी है ना ये 3.4 क्या ये परिमेशन क्या है है तो कैसे है मुझे तो पी बटा क्योंके रूप में नहीं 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 वेरी गुड हमें इसे 34 बटा दस लिख सकते हैं बिलको ठीक जवाद बचा अंडरूप 3 तो ये नहीं होगा ये नहीं होगा इसका पी बटा क्योंके रूप में नहीं लिख सकते है तीरी सी बात है ये तो हमारा कौन सो ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए था ऑप्शन डी करेक्ट होना चाहिए तब 3 बच्चे ऐसे हैं जुनोंने ऑप्शन A, B, C चुना है कौन है वो तीनों बच्चे? कौन है वो तीनों बच्चे पता है उन्हें? बच्चो बहुत घ्ञान से करना ठीक है एक और question करोगे सब? चलो, एक और question करते हैं, अब ये भी बहुत easy सा question है, देखो chat में कोई भी वच्छा आंसर नहीं करेगा, ठीके, अब आप में इसे परीमे संख्या पहशामनी है, इसमें से परीमे संख्या कौन सी है, और इसके बहुत सारे examples में आपको पहले भी करा चुकी हूँ, ये में चाती हूँ कि पूरी class का ठीक होना चाहिए, क्योंकि ऐसे examples हम शुरू में क्लास में कर चुके हैं, जिसने class में ध्यान से पढ़ा होगा, उसको ये आंसर आता है, पांच बच्चों ने जिनकी आपको hand raise नजर आ रहे हैं, सुमित, विवेक, नीरच, मुस्कान और रवी इन पांचों बच्चों के ठीक है आंसर, देवंती ने भी आंसर कर दिया है, साथ बच्चों ने आंसर कर दिया है, और लगभग सभी का ठीक है, अंडरूर दो, अंडरूर तीन, अंडरूर चार और अंडरूर पांच, हमने ऐसे example दो बार किये हैं पूरी आज की class में, तो स अभी बच्चे ध्यान से किया करो, क्योंकि जो आप class में पढ़ते हो, तीशे related questions होते हैं, आठ बच्चों ने आंसर किया है, अभी भी दो बच्चे, तीन बच्चे रहते हैं, जिन्होंने आंसर नहीं किया, पांच सेकेंड और, 5, 4, 3, अभी भी एक बच्चा है जिसने आंसर नहीं किया, 2, 1, साहिल आपने आंसर किया, पांच सेकेंड नहीं किया है, तीन बच्चों मैंने आपको पहले ही बताया था, अंडरूफ चार पी वही हो कितने होती है, आप इसको फिराफ सॉल्व कर देखो, अंडरूफ चार का हतलब क्या होता है, दो गुना दो, दो गुना दो, और इस दो को आप स्क्वेर रूप के बाहर निकाल लोगी, तो दो आएगा आसर, अब क्या बताओ, अब दो के बारे में चर्चा करो, क्या दो एक परिमे संख्या है, क्या दो एक परिमे संख्या है, ये वाला उत्तर हमारा सही होगा समझ में आया सब को परिमय संख्या क्या होती है ये समय ठीक है अब थोड़ा सा अब क्यूंकि हम परिमय संख्याओं का जूर खटाव भी आगे पीछेंगे उसके लिए हमें बहुत सारी चीज़े एती ही जो हमें पीछे की पता होनी थी ही जो हम अल्रेडी पढ़के आ चुके हैं अब मैं आपके सामने कुछ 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 क्वेस्टन लिखूंगी आप सभी को वो सॉल्व करने हैं ठीक है देखते हैं कितने बच्छे को याद है ये सॉल्व करने हैं आपको अब एक बार पहले में थोड़ा सा रूप किस-को याद है कि हम ये इंटीजर को यानि के पुर्णापों का जोड़का आप कैसे कर चेते हैं को हैंड रेज करो एक बार वाकिसार बच्छे हैंड लाउन करो अब हैंड रेज करो किस-को आते हैं ये सॉल्व करने ओके ठीक है ठीक है ठीक है अब वो बच्छे हैंड रेज तरो जिनको नहीं आता है सॉल्व करना इमांदारी से साहिल को और अच्छा सभी को आते हैं तो फिर सभी बच्छे ट्राय करेंगे अपनी नोट्बुक पर ट्राय करेंगे मैं यहाँपर थोड़े से हिंट भी लिख देती हूं एक लिख देती हूं हिंट तो क्या केप वण में आपको क्या करना है आपको ब्राकिट कोलना है अगर ब्राकिट है तो एक लिखви हो जाता है plush gonna plus plus होता है plus gonna minus minus होता है minus gonna plus प्लस होता है तो पहले step में ये करना है दूसरे step में आपको क्या करना है अगर same sign है same chin है तो क्या करेंगे आप जोडोगे और अगर अलग अलग चिन है तो आप उन दोनों को ठताओगे और उसके बाद तीसरे स्टेप में आप डिसाइड गरोगे जो संध्या बड़ी है उसके साथ जो चिन है वो वाला चिन फाइनल आंसर में लगए एक मुझे नीरज मैं देखती हूँ आपके आंसर ओके पहला तो ठीक है दूसरा मुझे ना क्लियर समझ में आ रहा है आपने क्या लिखाए दूसरा क्या अच्छा माइनस एक तो ठीक है माइनस दो वेरी गूड नीरज का बिलकुल ठीक है एक मैं देखते हूँ आपका बिटा मुझे पूरा ना अंसर पहला आंसर नजर आ रहा है बस हाँ चाहे तो आप बच्छे आप लोग चाट में भी लिख सकते हूँ चाट में भी सॉल्व करके लिख सकते हूँ तो ओके ओके ठीक है ठीक है ठीक है ओकी, very good, very good, बीवेट, चलो, अब मैं एक-एक से पूछूँगी, ठीक है, अब ऐसा गट्टे एक-एक से पूछूँगी, पायल है क्लास में, पायल, पायल जो सबसे पहला question है, क्या इसमें पहला step bracket खोलने की जुरत है, कोई bracket है इसमें, नहीं है, तो हम दूसरे step पे आते है तो पंदरा और दस का निशान सेम है या अलग-अलग है, सेम है मैं, सेम है, तो आप जोड करोगी या घटाव करोगी, जोड मैं, जोड होगी, तो पंदरा और दस को जोड के कितना आता है, पत्तिस, पत्तिस आता है, उसके बाद बड़ी संक्या कौन सी है, पंदरा या दस पंदरा में माइनुस तो हमारा फाइनल आंसर माइनस आएगा वेरी गुड ठीक है आर्थी है क्लास में आर्थी ओके चलो सेगेंड वाला विवेक आप बताओ विवेक पहले क्या काम करना पड़ेगा हमें ब्राकेट ओपन करना पड़ेगा बच्चो यस और लो जो ब्राकेट ओपन करने के लिए ये प्लस है ये माइनस है जब दो चिन्हों के बीच में कोई संख्या नहीं होती हम उन्हें गुड़ा करते हैं ठीक है हम उन्हें क्या करते हैं बच्चो गुड़ा करते हैं साहिल प्लस को माइनस पे गुड़ा करने पर क्या आता है यहां प प्लस की गुणा माइनस से करोगे तो माइनस आएगा, ठीक है, तो आप प्लस की माइनस से गुणा करी, माइनस आगे, माइनस दस, माइनस ग्यारा, साहिल दोनों के निशान सेम है या अलग अलग है, अब यहाँ पर देखो, इन दोनों के माइनस ग्यारा दोनों के निशान सेम है या अलगे तो आप जोड़ोगे या घटाओ करोगे जोड़ करेंगे अच्छा दस और ग्यारा को जोड़ो कितना आएगा 21 आजाएगा और ग्यारा बड़ा है ग्यारा के पाद माइनस है तो आप माइनस ग्यारा इसी परा ओके डेवन्टी आप अन्मूज करो बिटा अगले का अंसर क्या आएगा माइनस दस आएगा पहले आप देखोगे ब्राकेट खुलने की जुरत नहीं है दोनों के निशान सेम है तो जोड करोगे जोड करने पर क्या आएगा बढ़ा है मैम नौ बढ़ा है बढ़ा है बढ़ा है बढ़ा है बढ़ा है मुझे बताओ क्या या पर भ्राकेट है नो मैम नहीं है अब दूसरे step पे आते हैं क्या 7 और 9 के निशान same है या अलग अलग है अलग है मैम तो आप क्या करोगे जटा करेंगे तो नौ और साथ नौ मेंश नौ और साथ के भीटक फार कितना होगा नौ मेंसे नौ मेंश साथ ज़ेंग करें मैम नार्टी कि मुझे फिफ्ट आंशर भी बता दो क्या आए गा? 0 आए गा मैं. 0 आएगा हाँ. सबसे पहले हम bracket खोलेंगे. हाँ मुस्कान? बताओ कि 0 कैसे आएगा? आप steps बताओ. मुस्कान? यस मैं. आप बताओ पहला step क्या होगा? ब्राकेट खोलना होगा? तो किस की किस से गुणा होगी माइनस माइनस प्लस मैम तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा माइनस की माइनस से गुणा करने पर प्लस आता है अब क्या करोगे step 2 देखोगे निशान same है या अलग है अलग अलग है तो जोड़ोगे या घटाव करोगे गटाव करेंगे, दस में से दस गए, गीरो, बचे, वेरी गुड, वेरी गुड, इसका मतलब सभी बच्चों को यार था, वेरी गुड, तो अब कोई बच्चा ऐसा है जिसको पुणाकों की जोड़ गटाव नहीं आती, वो हैंड बेस करो, अगर नहीं आती तो सच बताओ, सभी को अच्चे से आती है, ठीक है, तो ठीक है, आज होमग के मैं इसे का एक टेस्स भे दूझ है, तो पता भी चलगाएगा, किसको किसने अच्छे से आती है, अगर किसे को ठोड़ी सी भी प्रफ्रोब्लम होग तो वो पूछ ले, अगली क्लास में हम दिसक्ष्ट भी कर यह मैंने आपको क्यों पढ़ा है कि आगे हम जब परिमेश संज्याओं का जोड़ खटाब करेंगे तो आपको यह बहुत काम आएगा काफी बच्चे इसको भूल चुटे हो आपको ऐसे नहीं मैंने रिवाइज कि आगे अगली क्लास में हमें यह काम आने वाला है तो अगली माइनस और पलस का दे रखा है मैं माइनस की आपलस पलस कर रका है मंआपने माइनस नहीं जाए है क्या धाँटो कर दो अलग एखिंदी में लिख नजर आते हैं तो बोला करो डरना नहीं है तो मंडे की क्लास, अब हम मंडे को मिलेंगे, और मंडे को हम इसके आगे, जो हमारी परिमेर संख्याओं पर उपरेशन्स है, उनका प्लस, माइनस, गोणा भाग उसारी की देखेंगे, और हम आई साइस का आपके दसवी के स्लेवर्स के, 10th को आपकी चाप्टर्स है, 10th के हैं?